राम राम एवरीबॉडी, स्वागत है सभी का Vedanta Academy Indore और अंकुरण इंस्टीट्यूट के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। आज हम बात करने वाले हैं MPTET grade 2 varg 2 के maths के लास्ट पेपर के बारे में। ये लास्ट पेपर है जो हमें डिस्कस करना है, इसका फर्स्ट पार्ट हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो बिना टाइम इधर उधर किए हुए हम सीधे अपना पेपर स्टार्ट करते हैं, जैसा हम हमेशा करते हैं। आप लोगों के टाइम का ध्यान रखना, आज भी वही स्टार्ट करते हैं हम अपना पेपर। यहाँ हमारा पेपर हमसे बोल रहा है, पहला क्वेश्चन maths में 60 क्वेश्चंस पहले पूछे जाते थे, अब 120 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे इसमें। पहला क्वेश्चन हमसे बोल रहा है, यदि x y is equal to 1 है तो x plus y plus two का गुणन है। यहाँ गुणन या फैक्टर के बारे में पूछ रहा है, मल्टीपल के बारे में वो पूछ रहा है, फैक्टर वो पूछ रहा है। अब फैक्टर करने के लिए यहाँ क्या करेंगे, यहाँ हम कोशिश करते हैं इसको थोड़ा सा सिंपल करने की, क्योंकि इससे तो फैक्टर आना नहीं है। अगर ये दिया है तो ये हमें यूज़ करने के लिए दिया है, ये अगर यूज़ करने के लिए दिया है तो हम इसको यूज़ कैसे कर सकते हैं। यहाँ 1 लिखा है और यहाँ पर 2 लिखा है। अब इसे क्या कर सकते हैं हम, इसे हम ब्रेक कर सकते हैं। इसे हमने ब्रेक किया x plus y plus x y plus one, इसको लिख लिया x plus y plus two को लिख लिया वन प्लस वन, और एक वन की जगह हमने क्या लिख लिया, एक्स वाई लिख लिया। अब इस एक्स वाई को चाहे एक्स के साथ कंसीडर कर लो या वाई के साथ कंसीडर कर लो, कहीं भी कर लो चलेगा। हम मान लेते हैं हम यहाँ कंसीडर कर लिए, इसके साथ कंसीडर कर लिए, तो एक्स प्लस वन यहाँ आ जाएगा और इन दोनों में से y common लोगे, ये क्या बचेगा one plus x, one plus x या x plus one, ये एक ब्रैकेट हो गया, दोनों जगह x plus one है, बाहर लिख लिया तो अंदर ये पूरा चला गया, बचेगा 1 और ये बचा यहां से y, x plus one और y plus one, option number A. अब तुम्हें लगेगा सर ये तो आपको पता चल गया कि यहाँ से इसे इस तरह से ब्रेक करना था, हम क्या करेंगे अगर हमारा नहीं होगा तो। अगर आप एक बार करके देखें नहीं हो तो फैक्टर का मतलब सीधे ये होता है कि इसको तोड़कर किस तरीके से लिखा जा सकता है। यदि आप इसे इंटू करेंगे तो ये वापस यहीं पर पहुंच जाएगा। सभी का आपस में इंटू करके देखोगे ये वापस यही मिल जाएगा और आप समझ जाना ये मिल रहा है, मतलब इसको ब्रेक करके इस तरह से लिखा है। ये दोनों तरीके आपको बता दिए, एक जिसमें आपको कुछ भी समझ नहीं आता हो तो भी आपका आंसर आ जाएगा। उम्मीद है अब हम आगे बढ़ सकते हैं। चलते हैं हम हम आगे।
अगला क्वेश्चन हमसे बोल रहा है, बड़ा सीधा सरल सा क्वेश्चन है। हाँ, ये चारों ऑप्शन है, मैच करने को बोल रहा है। X में एक जोड़ना, x में एक जोड़ना मतलब वन का b, one का b, one का जहां c दे रहा है वो हटा दो। P से आठ घटाना, p minus eight, to का c, to का c, अच्छा यहाँ उल्टा दे रहा है, b का c का सेकंड, c का सेकंड, ठीक तो दे रहा है, टू का c, to का c, ये गलत हो जाएगा और फिर बचा ये इसमें मिल जाएगा। माइनस फाइव को क्यू में गुना करना। तो ये तो सीधा सा क्वेश्चन था, बोनस ही क्वेश्चन था ये, शायद ही किसी का गलत हो। हाँ, कोई जल्दबाजी में तुक्के मार के जाएगा तो गलत होगा। एक बच्चे का सर्वांगीण विकास डैश डैश के माध्यम से परिलक्षित होता है। सर्वांगीण विकास का मतलब होगा वो हर पहलू की बात कर रहा है, सभी चीज़ों को मिलाकर बात कर रहा है। फिर ऑप्शन दे रहा है वो एनेक्डोटल रिकॉर्ड, जो टेस्ट वगैरह रिकॉर्ड हैं वो, व्यक्तिगत अध्ययन, केस स्टडी नहीं, संचयी अभिलेख। संचयी अभिलेख इसका आंसर बनेगा। संचयी अभिलेख के बारे में थोड़ा सा बता दें, यहाँ संचयी से मतलब होता है उसको क्या किया है, संचित करके रखा, और संचित करने का मतलब है ये एक लंबा रिकॉर्ड हो जाता है जिसमें हर एक जानकारी को, हर एक जानकारी को उसमें रिकॉर्ड करके रखा जाता है, जिसमें सभी पहलू शामिल हो जाते हैं, मार्क्स, अंक उसका एक हिस्सा होता है। तो इसमें लंबा रिकॉर्ड रखा जाता है, लंबे क्लासेस का, स्कूलिंग का पूरा रिकॉर्ड रखा जाता है और उसे कहा जाता है क्यूमुलेटिव रिकॉर्ड। शैक्षिक अभिलेख नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं होगा। तो अगर बात की जा रही है सर्वांगीण विकास की तो उसमें सभी चीज़ों को शामिल करना होगा, अकेला अंक उसका हिस्सा नहीं होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न, इस पार्ट में हमें न्यूमेरिकल वाला पार्ट ज़्यादा मिलेगा, सेकंड पार्ट में आ, जो पेडागोजी है उसके क्वेश्चंस ज़्यादा मिलते हैं। देखते हैं 10 सेंटीमीटर किनारे वाले दो घन प्रत्येक सिरों से जुड़े हैं तो परिणामी घन आपका पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। दो क्यूब लिए उसने, दो डाइस लिए उसने, ये 10 सेंटीमीटर और ये 10 सेंटीमीटर, इन दोनों को जोड़ दिया। अब देखो बदलेगा क्या, इसके अंदर की जो गहराई है वो तो 10 ही रहेगी और जो हाइट है वो 10 रहेगी। मतलब अगर लेंथ देखोगे तो लेंथ हो जाएगी 20, विड्थ 10 और हाइट भी 10, ये ऐसा बना रहेगा। और हमसे क्या पूछ रहा है वो पृष्ठीय क्षेत्रफल, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल वो क्या होता है, two L B plus B H plus L H. रख देते हैं वैल्यू, एल की जगह रखना है हमें 20, बाकी जगह 10।
बीस गुणा दस, ये कितना, दो सौ और दो सौ, चार सौ और सौ, पाँच सौ का डबल एक हजार, थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर। क्षेत्रफल है तो स्क्वायर में आएगा, थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर, ये हमारा आंसर बनेगा। इजी क्वेश्चन था। चलते हैं अब आगे, जहां समझाने का होगा हम रुकेंगे और दोबारा से समझा देंगे उसको। ग्यारह भुजाओं वाले, भुजाओं वाले बहुभुज के एक शीर्ष से हम कितने विकर्ण खींच सकते हैं। अब देखो इसको थोड़ा सा सिंपल वे में समझना, बेसिक से समझना ये क्या है। जैसे हमने बना लिया ये षटभुज बना लिया, ये हमने षटभुज बना लिया। इसमें पहले तो विकर्ण की डेफिनेशन पता होना चाहिए। विकर्ण होता है किसी भी बहुभुज के विपरीत शीर्षों को मिलाने वाली जो रेखा होती है उसे विकर्ण कहा जाता है। वो विपरीत शीर्ष कौन से होते हैं? वो पड़ोसी शीर्ष नहीं होते। पड़ोसी पड़ोसी जो नियर होता है, एडजेसेंट होता है, उसे हम क्या विपरीत शीर्ष नहीं कहते। तो इसमें अगर हम देखें वर्टाइसेस, वर्टेक्स अगर हम ये ले लिया, ये ए वर्टेक्स ले लिया, तो इसके लिए विपरीत शीर्ष कौन से हैं? इसके लिए विपरीत शीर्ष है ये बी सी डी ई और एफ। इसके लिए विपरीत शीर्ष है सी डी ई। यहां से अगर हम मिलाएंगे ए सी, ए डी और ए ई, ये क्या होंगे? ये होंगे इसके विकर्ण। इसलिए क्या किया जाता है, जैसे इसमें कितने शीर्ष हैं टोटल, इसमें शीर्ष हैं छह, और हर एक के पास, हर एक के पास बनाने के लिए शीर्ष विकर्ण बनाने के लिए कितने शीर्ष हैं, जैसे ये है, इसके पास एक दो तीन, इसको इस तरह से लिखा जाता है। और इसी का फॉर्मूला होता है, इसमें शीर्ष या साइड कितने हैं, एन। और ये कहानी इसकी नहीं हर एक की होगी, क्योंकि इसको, इसके अगर विकर्ण निकालने हैं तो इसको छोड़ना होगा, इसको छोड़ना होगा और इसको छोड़ना होगा, बाकी सभी आप ले लो। तो कितने छोड़ना है, अगर इसमें एक और भुजा या एक और शीर्ष होता तो वो भी अपन इसमें शामिल कर लेते, बस तीन को छोड़ना पड़ता। तो ये हो जाता है n into n minus three. लेकिन जो ए सी है वही सी ए है, तो अपन को डबल काउंट नहीं करना, इसमें डबल काउंट हो गया, इसलिए इसका रिलेशन आ जाता है, विकर्णों की संख्या का रिलेशन आ जाता है n into n minus three upon two. अगर इसमें छः हैं तो कितना मिल रहा है हमें, तीन मिल रहा है, तीन शीर्षों को छोड़ना है। इसमें कितनी भुजाएं हैं, ग्यारह भुजाएं हैं, ग्यारह भुजाएं हैं तो कितने शीर्षों को हमें छोड़ना है, तीन शीर्षों को छोड़ना है। तो कितने विकर्ण बनेंगे हमारे पास, आठ विकर्ण बनेंगे। आपको बनाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, फॉर्मूला भी इसी तरह से डराइव हुआ है और ये भी इसी तरह से बनेगा। तो उम्मीद है आपको ये समझ आ गया होगा, इजी कहानी है ये।
ये बेसिक से है, इसलिए हम इसको इसमें इजी टर्म का यूज़ कर रहे हैं। एक और सड़ा सिंपल सा क्वेश्चन, बिल्कुल थ्योरी से क्वेश्चन है। जीरो एक गणना योग्य संख्या है लेकिन एक प्राकृत संख्या नहीं है। जीरो एक प्राकृत संख्या है, पहले तो देखें कौन सा कथन सत्य नहीं है ये बताना है, और उम्मीद है पहले ही दिख रहा है जीरो एक प्राकृत संख्या नहीं है, क्योंकि प्राकृत संख्याओं में सभी संख्याएं शामिल हो जाती, सॉरी गिनती शामिल हो जाती है। सॉरी, प्राकृत संख्या क्या होती है? नेचुरल नंबर्स होती है one two three four five six, ये सभी शामिल होती हैं प्राकृत संख्याओं में, नेचुरल नंबर्स में। जीरो एक गणना योग्य संख्या है। अब ये बोलना जीरो एक गणना योग्य संख्या है ये गलत होगा, क्योंकि जीरो को हमने शामिल ही कब किया था? जब हम प्राकृत संख्याएं पढ़ते हैं। जब हम प्राकृत संख्या पढ़ते हैं एक दो तीन चार पाँच, ये हमने पढ़ा। इसके पढ़ने में ही हम दो चीज़ें साथ में पढ़ते हैं, एक पढ़ते हैं प्रीडिसेसर, एक पढ़ते हैं हम सक्सेसर, पूर्वगामी संख्या और पश्च संख्या। जब हम पूर्वगामी और पश्चगामी पढ़ते हैं, हर संख्या के बाद हमें एक संख्या दिखती है, हर संख्या के पहले एक संख्या दिखती है, लेकिन एक के पहले कुछ भी नहीं दिखता है। तो जब कुछ भी नहीं दिखता है और काउंटिंग में मात्रा में एक से ही हम शुरू कर रहे हैं, ये एक से ही हम मात्रा में क्वांटिटी में डायमेंशन में शुरू कर रहे हैं। जब जीरो हम लेकर आते हैं तो जीरो का मतलब होता है कुछ भी नहीं। कुछ भी नहीं का मतलब है उसकी गणना होनी नहीं है। आप किसी से जीरो ले लो, किसी को जीरो दे दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और कहीं पर भी जीरो आता है आगे या पीछे तो आप उसको गणना में शामिल नहीं करते। उदाहरण के तौर पर आपको लिख दिया 58 प्लस 0, 58 माइनस 0, 0। इसी जीरो के बारे में बात हो रही है, किसी संख्या या अंक के साथ लगा के नहीं। जीरो शून्य एक गणना योग्य संख्या है तो शून्य गणना योग्य नहीं है। शून्य के साथ आप कभी भी कैलकुलेशन करने नहीं जाते, सीधे आप आंसर बता देते। तो शून्य गणना योग्य संख्या नहीं है, इसलिए अपना आंसर क्या बनेगा? आप प्राकृत, लेकिन एक प्राकृत संख्या नहीं है, ये तो ठीक बात है, प्राकृत संख्या नहीं है, लेकिन ये गलत बात है। आधा सेंटेंस गलत है तो हम बोलेंगे हमारा आंसर ही क्या बनेगा, फिर फर्स्ट वाला ही बनेगा। बाकी आप देखोगे सभी ठीक स्टेटमेंट है। जीरो की कोई भी पूर्ववर्ती नहीं होती, क्योंकि एक की पूर्ववर्ती के तौर पर ही हम जीरो को लेकर आए थे। चलें अब आगे। आप संख्याओं की थ्योरी पढ़ोगे ये आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल ही क्लियर हो जाएगा, कोई संदेह डाउट नहीं रहेगा। फिर एक और संख्याओं पर बेस्ड क्वेश्चन आ गया, क्या बोल रहा है? पूर्णांक के संबंध में सत्य है। पूर्णांक संख्याएं, पूर्णांक संख्याएं कितने प्रकार की होती हैं? तीन प्रकार की होती हैं। एक होती है जीरो, एक होती है नेगेटिव, एक होती है पॉजिटिव।
ये तीन प्रकार की पूर्णांक संख्याएं होती है। एक ऋणात्मक पूर्णांक को एक ऋणात्मक पूर्णांक से विभाजित करने पर हमें ऋणात्मक संख्या मिलेगी। उदाहरण के तौर पर माइनस के दस में माइनस के दो से भाग लगाने पर क्या मिलेगा, प्लस का फाइव मिलेगा। और पहला वाला स्टेटमेंट पूरी तरह से गलत हो जाता है, हमें कैसा मिल रहा है, धनात्मक मिल रहा है। पहला वाला स्टेटमेंट ये पूरी तरह से गलत हो गया। दूसरा स्टेटमेंट, एक धनात्मक पूर्णांक से एक ऋणात्मक पूर्णांक को घटाने पर हमें एक धनात्मक पूर्णांक मिलता है। और घटाने का मतलब क्या होता है, घटाने का मतलब क्या होता है, घटाने का मतलब होता है साइन चेंज, चिन्ह बदलना, साइन चेंज, चिन्ह बदलना। अब घटाना क्या है, ऋणात्मक पूर्णांक। धनात्मक पूर्णांक का उदाहरण हमने पाँच ले लिया और ऋणात्मक पूर्णांक का ले लिया माइनस टू। करना क्या है, घटाना है, मतलब इसका साइन चेंज करना है। पाँच का, पाँच के बाद माइनस टू का साइन चेंज करोगे क्या हो जाएगा, प्लस टू, और कितना हो जाएगा ये सेवन। और ऐसा कि कोई भी नंबर ले लो, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, कुछ भी ले लो, क्योंकि घटाना है तो वो क्या हो जाएगा प्लस, और क्या आएगा फिर धनात्मक पूर्णांक प्राप्त होगा। बिल्कुल ठीक बात है, ये स्टेटमेंट अपन को सही मिल रहा है अभी। और देखो, जब एक धनात्मक पूर्णांक, धनात्मक पूर्णांक मतलब आपने ले लिया टू ही ले लिया, और ऋणात्मक पूर्णांक को जोड़ा जाता है, मतलब एज it is लिख लो, माइनस फाइव ले लिया, माइनस वन ले लिया, कुछ भी ले लो, जोड़ा जाता है तो हमें ऋणात्मक पूर्णांक प्राप्त होता है। जब टू और माइनस फाइव लोगे तो क्या मिलेगा हमें, माइनस का थ्री मिलेगा, बिल्कुल ठीक लग रहा है। लेकिन जब टू और माइनस वन लोगे तो क्या मिलेगा, प्लस का वन मिलेगा। तो ये आधा सही है स्टेटमेंट, आधा गलत है। कुछ संख्याओं के लिए सही है, कुछ संख्याओं के लिए गलत है। एक ऋणात्मक पूर्णांक के साथ, ऋणात्मक पूर्णांक मतलब हमने ले लिया माइनस का फोर के साथ एक धनात्मक पूर्णांक को गुणा करने पर हमने ले लिया इसकी जगह टू, गुणा करेंगे माइनस फोर और टू का माइनस एट आएगा, या कुछ भी लोगे तो माइनस का ही आने वाला है, प्लस का नहीं आने वाला है। मतलब ये स्टेटमेंट भी पूरी तरह से गलत हो गया। तो सिर्फ अपना सेकंड स्टेटमेंट ठीक आ रहा है, वो अपना आंसर बन जाएगा। ये नंबर्स पर क्वेश्चन है, एग्जाम्पल लेकर आप करोगे आपसे भी बन जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमसे क्या बोल रहा है, ये भी नंबर से है क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा कथन आ, संख्या के संबंध में सत्य है? नौ एक अभाज्य संख्या है, बिल्कुल भी नहीं है। नाइन एक कंपोजिट नंबर है, प्राइम नंबर नहीं है। पढ़ाया है अच्छे से। नौ में भाग जाता है, एक से जाता है, तीन से जाता है और नौ से जाता है। जब किसी संख्या के दो से ज़्यादा फैक्टर हो जाते हैं या भाजक हो जाते हैं तो वो अभाज्य नहीं बचती है। There are only nine prime numbers between below twenty, बीस से बीस से कम नौ अभाज्य संख्याएं लगभग आधी। देख लेते हैं, हम लिख के देख लेते हैं। सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो, फिर तीन, फिर पाँच, फिर सात, फिर ग्यारह, फिर तेरह, फिर सत्रह, फिर उन्नीस।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, बिल्कुल गलत लिखा हुआ है ये, आठ है ना कि नौ। प्रत्येक संख्या स्वयं का एक गुणक और घटक होती है। फैक्टर भी होती है और मल्टीपल भी होती है। और ये हमने प्रॉपर्टी के तौर पर जो कॉमन था उसमें क्लियर एक सेंटेंस लिखवाया था कि एक चीज दोनों में कॉमन होती है कि जो संख्या स्वयं है वो उसके फैक्टर में भी आती है, वो उसके मल्टीपल में भी आती है। बता देते हैं हम कैसे। फैक्टर का मतलब होता है उससे विभाजित होने वाली संख्या। दस है, दस के जो फैक्टर्स हैं मतलब दस को विभाजित करने वाली संख्याएं एक, दो, पाँच और दस। दस से विभाजित होने वाली संख्याएं, ये दस को विभाजित करने वाली, दस से विभाजित होने वाली, इनको कहा जाता है मल्टीपल या गुणज, मल्टीपल या गुणज। ये होंगी दस, बीस, तीस। तो देखो दस दोनों में शामिल हो रहा है तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। दस से विभाजित होने वाली या किसी संख्या से विभाजित, किसी संख्या को विभाजित करने वाली संख्याएं क्या होती हैं, उसमें वो स्वयं शामिल होती है और ये स्टेटमेंट पूरी तरह से ठीक है। चलेंगे आगे। दी गई संख्या के गुणांकों की संख्या सीमित होती है, बिल्कुल नहीं होती है। ये जो मल्टीपल लिखे हैं आप लिखते जाओ तीस, चालीस, पचास, जब तक लिखना हो, कॉपी भरना हो, दूसरी कॉपी लेना हो, लिखते जाओ। ये तुम्हारे टाइम के ऊपर और इच्छा के ऊपर डिपेंड करता है। तो सीमित नहीं होते हैं, असीमित होते हैं। जब ये एलसीएम समझाया था ना कि उसको लीस्ट क्यों लेते हैं, वहाँ पर हमने बताया था कि ये लीस्ट लेने का रीज़न क्या है और हाईएस्ट लेने का, एचसीएफ में हाईएस्ट लेने का क्या रीज़न है, इसको ओपन क्यों नहीं छोड़ देते, वो हमने समझाया है। अब हम चलते हैं, एक लंबा सा क्वेश्चन हमारे सामने है। एक ट्रेन एक समान चाल से चलती हुई एक निश्चित दूरी तय करती है। यदि ट्रेन पाँच किलोमीटर प्रति घंटा तेज चलती तो यह निर्धारित समय से एक घंटा कम लेती। यदि ट्रेन 20 किलोमीटर प्रति घंटा धीमी गति से चलती तो निर्धारित समय से छः घंटे अधिक लेती। अब देखो ये क्वेश्चन या इस टाइप के क्वेश्चन आप पढ़ो ना तो थोड़ा सा बेसिक को आप समझना तो आपका काम ईजी होगा। बेसिक क्या है इसमें, इसमें क्या कांस्टेंट है, इसमें डिस्टेंस कांस्टेंट है। डी वन बराबर क्या है, डी टू। जितना ट्रेन पहले चल रही है उतना ही ट्रेन बाद में चल रही है। अगर हम नॉर्मल कंडीशन से देखें, नॉर्मल कंडीशन क्या होती है, distance is speed is equal to, speed is equal to distance upon time. तो डिस्टेंस क्या होगी, डिस्टेंस होगी speed into time, S one T one और एस टू टी टू जो आएगा। अगर D one is equal to D two है तो नॉर्मल कंडीशन क्या है, नॉर्मल कंडीशन है speed into time, speed into time, ये नॉर्मल कंडीशन है। Is equal to अब स्पीड कितनी कर दी, पाँच बढ़ा दी, एस प्लस फाइव। इसको एस की जगह एक्स लिख लेते हैं अपन, एस की जगह एक्स लिख लेते हैं, थोड़ा सा इजी हो जाएगा, एक्स इंटू टी और ये हो जाएगा एक्स प्लस फाइव। स्पीड बढ़ा दी तो टाइम कम हो जाएगा, कितना कम हो रहा है, एक घंटा कम, टी माइनस वन। ये नॉर्मल लग रहा था, speed into time, speed into time, ये चेंज किया तो ये है दोनों जगह क्या लिखी है, distance, D one is equal to D two. ये नॉर्मल कंडीशन के साथ में इसे हम अगर सॉल्व करने जाएंगे, ये एक्स टी है, एक्स का अंदर गुणा करोगे एक्स टी, फिर माइनस एक्स, फिर पाँच का करोगे प्लस का फाइव टी माइनस का फाइव। देखो एक्स टी से एक्स टी कट जाएगा। अब अगर टी निकालने जाओगे, टी निकालोगे या फिर एक्स निकालोगे, कुछ भी निकाल लो, आपकी मर्जी है, टी या एक्स कुछ भी निकाल लो, हम टी निकाल लेते हैं। टी निकालने जाते हैं तो इन दोनों को यहाँ भेज देंगे, five T is equal to क्या होगा, एक्स प्लस फाइव, और टी इज इक्वल टू होगा x plus five upon five. दूसरा, ये तो पहली कंडीशन है जब पाँच किलोमीटर तेज चली। दूसरी कंडीशन में कितना, बीस किलोमीटर प्रति घंटा धीमी गति से चली। वही नॉर्मल कंडीशन क्या है, distance into speed into time, speed into time, D one is equal to D two. Normal ये लगता, लेकिन नई कहानी क्या बनी, स्पीड कम कर दी बीस और टाइम बढ़ गया इसका छः, टाइम बढ़ गया छः घंटे। वापस से वही कहानी करो, इंटू करो, ये एक्स टी, ये इंटू करोगे एक्स टी प्लस का सिक्स एक्स माइनस का ट्वेंटी टी और माइनस का वन ट्वेंटी। ये एक्स टी से एक्स टी कट जाएगा, माइनस का टी यहाँ लाओगे, बीस से भाग लगाओगे तो टी इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, six x minus one twenty upon ये बीस से भाग लगाए, और दोनों टी बराबर है, दोनों टी बराबर हैं, या एक्स निकाल के भी बराबर कर सकते थे, कोई फर्क नहीं पड़ता, स्पीड भी बराबर कर सकते थे। यहाँ दोनों टी बराबर हैं, दोनों टी को बराबर लिखा हमने, x plus five upon five is equal to x six x minus one twenty upon, calculation में हम डिप नहीं कर रहे हैं, ऊपर नीचे कैलकुलेशन नहीं कर रहे हैं, ये बचेगा चार, चार से यहाँ four x plus five is equal to और ये six x minus one twenty, ये एक सौ बीस यहाँ आके एक सौ पच्चीस हो जाएगा, ये यहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा, दो एक्स हो जाएगा, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, एक सौ पच्चीस बटा दो। और x क्या है, ये है उसकी स्पीड। लेकिन जानना क्या चाहता है वो, तय की गई तो ट्रेन द्वारा तय की गई दूरी, डिस्टेंस इज इक्वल टू क्या है, स्पीड इनटू टाइम। ये तो आया स्पीड आई 125 बटा दो, लेकिन हमें क्या चाहिए, टाइम भी चाहिए, टाइम भी चाहिए। तो यहाँ हम पुट करते हैं, यहाँ पुट कर दें, कहीं भी पुट कर दें, कहीं पर भी डाल दें। 125 बटा दो, एक सौ पच्चीस बटा दो अपन कहाँ डाल दें, यहाँ पर डालें, यहाँ डाल देते हैं तो भी इजी लगेगा। 125 बटा दो, टाइम निकालना है अपन को, टाइम निकाला 125 गुणा छः बटा दो माइनस का 120 बटा बीस, ये काटोगे तीन, तीन से काटोगे इसको, ये हो जाएगा छः सौ, तीन सौ पचहत्तर, तीन सौ पचहत्तर में से एक सौ बीस जाएगा, तीन सौ पचहत्तर में से एक सौ बीस जाएगा तो कितना बचेगा, तीन सौ पचहत्तर में से एक सौ बीस जाएगा तो बचेगा दो सौ पचपन, दो सौ पचपन बटा बीस। अब निकाल लो distance, distance is equal to क्या होगा, स्पीड कितना, स्पीड आ जाएगा उसका 125 बटा दो और दो सौ पचपन बटा बीस। कैलकुलेशन करके देखो कहीं कोई एरर तो नहीं है, कैलकुलेशन करके देखें, कैलकुलेशन करके देखते हैं। x देखना है सबसे पहले तो x ठीक आया है क्या, ये बचेगा दो एक्स, ये एक सौ बीस यहाँ आएगा, पाँच प्लस हो जाएगा। हाँ ये गड़बड़ हो गया, कैलकुलेशन थोड़ा सा, कैलकुलेशन ही गड़बड़ हो गया तो पूरा सवाल गड़बड़ हो जाएगा। ये चार का यहाँ गुणा होगा तो ये क्या हो जाएगा, सॉरी चार का यहाँ गुणा होगा तो ये फोर एक्स प्लस ट्वेंटी होगा, तो ये एक सौ बीस यहाँ जाएगा, एक सौ चालीस हो जाएगा, ये दो एक्स बराबर एक सौ चालीस, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा सत्तर, एक्स बराबर आ जाएगा सत्तर, एक्स बराबर सत्तर अपन यहाँ डाल दें, यहाँ डाल देते हैं, इजी होगा। सत्तर डालेंगे तो ये हो जाएगा टी बराबर सत्तर और पाँच पचहत्तर में पाँच से भाग लगाओगे आ जाएगा पंद्रह। अब अपन को निकालना है distance is equal to speed into time. एक आ गया सत्तर, एक आ गया पंद्रह, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, one zero five zero kilometre, one zero five zero kilometre ये अपना आंसर बनेगा। और इस तरह के क्वेश्चंस बहुत कम पूछे जाते हैं, इक्का दुक्का क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। और ये हमने बेसिक से बताया। आप बुक वगैरह उठाओगे आपको ट्रिक मिल जाएगा सीधा, किसका, इसका टाइम लिखने का ट्रिक, ये टाइम लिखने का ट्रिक, और बता दिया जाएगा दोनों को इक्वल कर दो, आंसर आपका आ जाएगा। तो ट्रिक पर नहीं जाना है, बेसिक से चलना है, क्या किया है ये पता होना चाहिए, क्योंकि फंसने के बाद ट्रिक काम नहीं आती है।
अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमसे बोल रहा है in the given figure angle C is equal to 40। अब देखो ये दोनों साइड हमें बराबर दे रही है और ट्रायंगल में थ्योरी में हमने समझाया है कि जब दो साइड बराबर होती हैं तो दो एंगल भी उनके करस्पॉन्डिंग संगत कोण भी बराबर होते हैं। जब ये 40 दे रहा है, इसमें से सी 40 दे रहा है, ये 40 देगा तो ये भी 40 होगा, 40 और 40 80, और पूरे त्रिभुज का कितना 180, 80 यहाँ हो गया तो 100 बचा वो यहाँ हो जाएगा। एंगल बी पूछ रहा है तो क्या आ गया, 100 आ गया। एंगल ए और एंगल बी तो ये आ जाएगा 40 और ये आ जाएगा 100। 40 और 100 कहाँ पर, 40 और 100 ऑप्शन नंबर 3 में दे रहा है। तो इजी क्वेश्चन है ये तो। अब चलें हम आगे, अगला प्रश्न। ए केंद्र वाले एक वृत्त में ए बी और ए डी के बीच बना कोण, दोनों में कॉमन क्या है, ए, कोण 80 है। कुछ इस तरह से वो कहानी दे रहा है। यहाँ पर ए मान लिया, यहाँ बी मान लिया, यहाँ डी मान लिया, तो ये ए बी और ए डी के बीच में एंगल दे रहा है। साथ में क्या बोल रहा है, फिर वो स्पर्श रेखाएं भी खींच रहा है। अब वो स्पर्श रेखाएं खींच रहा है मतलब ये क्वेश्चन सिंपल तो नहीं रहा, अब ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स की तरफ बढ़ रहा है। अब कॉम्प्लेक्स की तरफ बढ़ रहा है तो डायग्राम को समझने की कोशिश हम करेंगे ये किस तरह से जा रहा है। बीच 80 बन रहा है ए बी और ए डी के बीच में, ए केंद्र वाले, ए केंद्र है इसमें, सेंटर पर है ए, ठीक है बना लेते हैं अपन, सेंटर पर बना लिया अपन ने ए। फिर बोल रहा है ए बी और डी के बीच कौन है, और बी और डी कहाँ है, वृत्त पर स्थित है बी और डी, अपन ने ये ले लिया बी और डी, ये ए ले लिया, ये ए ले लिया, ये ले लिया बी और डी, ये है 80 डिग्री। अच्छी बात। फिर उसके बाद तथा सी बी और सी डी, सी बी एक पॉइंट ले लिया जो किससे मिल रहा है, बी से मिल रहा है और डी से मिल रहा है। दो स्पर्श रेखाएं हैं, स्पर्श रेखाएं वृत्त के किसी बाहर पॉइंट से ये खींची जाती हैं, इस पॉइंट पर इस तरह से मान लिया, ये इस पॉइंट पर मिल रही हैं। और ये एंगल होता है, स्पर्श रेखा पर बना कोण होता है 90 डिग्री, स्पर्श रेखा पर बना कोण होता है 90 डिग्री। ये देखो स्पर्श रेखा है, ये फेमस थ्योरम है, बहुत फेमस थ्योरम है। अ, केंद्र से या त्रिज्या और स्पर्श रेखा एक दूसरे पर लंबवत होती हैं। आप लिख लो, रट लो, याद कर लो, बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। त्रिज्या, चूंकि ये केंद्र है तो ये त्रिज्या होगी और ये स्पर्श रेखा है, टेंजेंट है, तो ये इस पर परपेंडिकुलर होगी। 90 हो गया, 90 हो गया। अब क्या पूछ रहा है, कोण बी सी डी का मान है। बी से सी पर जाओ और सी से डी पर जाओ। अब यूं तो देखो आप समझ लो इसको प्रॉपर्टी के तौर पर, हालांकि थ्योरी में भी समझाया है, ये एक चक्रीय चतुर्भुज होता है। चक्रीय चतुर्भुज क्या होता है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल क्या होता है, चक्रीय चतुर्भुज होता है जिसके सामने आमने सामने के कोणों का योग 180 होता है। अब देखना ये चक्रीय चतुर्भुज क्यों है, क्योंकि यहाँ पर 90 90 बन रहा है, ये आमने सामने कितना हो गया 180, और त्रिभुज चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360। जब 180 हट गया अब कितना बचा, 180 बचा, तो वो किसका होगा, आमने सामने का होगा। तो बस इसी प्रॉपर्टी को जब फुलफिल कर रहा है वो कि आमने सामने के कोणों का योग 360 होता है, सॉरी 180 होता है, तो ही हम उसको चक्रीय बोल देते हैं, सिर्फ तो चक्रीय बोल देते हैं। तो यहाँ ये भी चक्रीय होगा, ये 80 है तो ये कितना हो जाएगा, अपने आप 100 डिग्री हो जाएगा, ये होगा 100 डिग्री। 100 डिग्री हमारा आंसर बन जाएगा। जैसा बोलते जाए वैसा बना लो। जैसे सी कॉमन पॉइंट था, मतलब एक कॉमन पॉइंट से दोनों को मिला रहा है, यहाँ ए कॉमन पॉइंट था तो ए कॉमन पॉइंट से दोनों को मिला रहा था। अब चलते हैं हम आगे की तरफ। एमपी में जो ज्योमेट्री है वो कम पढ़ाई जाती है स्कूल्स में। ट्रायंगल एबीसी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें एबी बराबर एसी है। एबीसी के अंदर एक बिंदु पी इस तरह से है कि ट्रायंगल पीबीसी एक समबाहु त्रिभुज है। यदि एंगल ए बराबर 30 है तो एंगल ए पी बी ज्ञात कीजिए। ठीक है, अच्छी बात है। एक एबीसी एक समद्विबाहु त्रिभुज है, ये एक समद्विबाहु त्रिभुज है, इस तरह से हमने बना लिया बड़ा सा ए बी और सी, जिसमें ए बी और ए सी क्या है, बराबर है, ए बी बराबर ए सी है। ये साइड थोड़ी सी छोटी है तो क्या किया, इसके अंदर P एक ऐसा पॉइंट लिया, P एक ऐसा पॉइंट लिया, ये P ले लिया, जिससे ये क्या बन रहा है, सॉरी, जिससे ये बन रहा है एक समबाहु त्रिभुज, ये बन रहा है एक समबाहु। P B, P B C और पी सी, ये तीनों साइड कैसी हैं, बराबर है। अगर ये तीनों बराबर हैं, जैसे ये बराबर होंगी, मुंह से निकलना चाहिए ये दोनों भुजाएं बराबर, पिछले क्वेश्चन के हिसाब से क्या निकलेगा, ये दोनों कोण बराबर, और जैसे ये तीनों साइड बराबर, तीनों एंगल भी बराबर, और तीनों एंगल मतलब होगा 180 को अगर तीन बराबर भाग में बांटोगे तो कितना हो जाएगा, 60, 60 और 60, ये हो गया 60।
और कोई एंगल पहले से दे रहा है? नहीं दे रहा है, ठीक है। एंगल ए बराबर तीस है। अब देखो ए बराबर तीस है, ए बराबर अगर तीस है तो हम ए बी सी के हिसाब से देखें, हमारे पास टोटल कितना था 180, 180 में से 30 गया, बचा हमारा 150। अब ये 150 दो बराबर भाग में बटेगा, क्योंकि ए बी और ए सी कैसे बराबर हैं, दो बराबर भाग में बटेगा तो एक भाग कितना होगा 75, एक भाग 75 होगा जिसमें से 60 यहाँ लिख दिया। तो अब बड़ी सिंपल सी बात है, आपके पास बचा कितना, अब आपके पास बचा यहाँ के लिए कितना 15, क्योंकि पूरा कितना है 75 है, जिसमें से 60 यहाँ गया तो 15 यहाँ बचा। क्या जानना चाहता है, ए से बी जाओ और बी से पी जाओ, ए से बी जाओ और बी से पी, वो यही एंगल जानना चाहता है। और कितना आ गया हमारे पास 15 आ गया। ये हमारा आंसर बनेगा 15 डिग्री। और हमें नहीं लगता ये बहुत टफ है, सिर्फ इस बात को समझना है कि दो भुजाएं बराबर दो कोण बराबर, तीन भुजाएं बराबर तीनों कोण बराबर, और 180 आपको पता ही है। तो इसको भी बहुत टफ क्वेश्चन हम नहीं बोल सकते, इजी नहीं बोल रहे हैं, हो, बोल रहे हैं हम, हो सकता है किसी को बुरा लग जाए, हम इजी नहीं बोल रहे हैं। यहाँ पर वो बोल रहा है triangle D E F, D E F में वो दो कोण दे रहा है। फिर से अपन ने डी ई एफ बना लिया, कोई भी ट्रायंगल डी ई एफ बना लिया अपन ने। और एक लाइन हम समझा चुके हैं कि, अ, डी, अ, कोई भी ट्रायंगल हो, बड़े कोण के सामने वाली भुजा बड़ी होती है, छोटे कोण के सामने वाली भुजा छोटी होती है, ये समझा चुके हैं हम। अगर ये समझ में आ चुका है तो डी को दे रहा है 60 और ये दे रहा है 50, 50 और 60 110, बचा कितना 70 डिग्री। तो ये हो जाएगा 70 डिग्री, 70 डिग्री ये हो गया। सबसे बड़ा कोण, सबसे बड़ा कोण 70, तो 70 के सामने वाली भुजा सबसे बड़ी, डी ई सबसे बड़ी, फिर 60, 60 के सामने ई एफ, फिर 50, 50 के सामने डी एफ, सबसे बड़ा डी ई, सबसे बड़ा डी ई कहीं पर दे रहा है, नहीं दे रहा है। अब यहाँ पर देखो आंसर क्या दे रहा है, वो डी ई दे रहा है, एफ ई दे रहा है, डी एफ दे रहा है। यहाँ उसने नंबर ही नहीं लिखा है, नंबर ही नहीं लिखा है कि वो कौन से नंबर का आंसर दे रहा है। क्यों नहीं लिखा है उसने, इसलिए नहीं लिखा है, मे बी सभी में नहीं लिखता हो, पता नहीं, हम बता देते हैं क्यों नहीं लिखा है। आप ऑप्शन देखो, पहला और तीसरे ऑप्शन में अंतर बताओ। वो बोल रहा है एफ ई सबसे बड़ा, यहाँ भी बोल रहा है एफ ई सबसे बड़ा है, डी एफ बीच में, डी एफ बीच में सबसे छोटा डी है, यहाँ भी बोल रहा है सबसे छोटा डी है। ये जो, आ, ऑप्शन दे रहा है ये दोनों सेम दे रहा है, इसलिए आंसर जो है इसको चेंज करना था ऑप्शन को। इसमें जो साइन थे ना उनको पलटने थे, उसके बाद आंसर हो जाता हमारा 3, या इसमें भी पलट दोगे तो हमारा आंसर बन जाएगा ए, लेकिन फिलहाल अपना आंसर ये है क्योंकि ऑप्शन में नहीं है और इसको क्वेश्चन को हटाया भी नहीं किसी ने और देखा भी नहीं, हमें भी किसी स्टूडेंट ने नहीं भेजा। हाँ, आपके क्वेश्चंस आते हैं, आपको डाउट लगता है पेपर के बाद, आप ज़रूर क्वेश्चन भेजना और हम हेल्प करेंगे, क्वेश्चंस को सॉल्व करके देंगे। चाहो आप पेपर भी भेज सकते हो, हम पेपर ही सॉल्व करके बता देंगे आपको। हाँ, वो नहीं देता है, यहाँ पर भी डॉट करके ही दिया है तो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन वो गलत था तो गलत था, जैसा था वो आपको बता दिया, दोनों ऑप्शन सेम थे। यदि बहुपद six x square plus x plus k के शून्यकों के वर्गों का योग twenty five by thirty six है, शून्यकों के वर्गों के योग का मतलब क्या होगा, x alpha square plus beta square, यही तो शून्यक होते हैं, ये दे रहा है twenty five by thirty six और अल्फा बीटा मूल्यों का गुणनफल सी अपॉन ए होता है, और सी क्या है यहाँ पर के और ए क्या है यहाँ पर सिक्स, तो ये हो जाएगा के अपॉन सिक्स। लेकिन मूल्यों का योगफल अल्फा प्लस बीटा इसके हिसाब से क्या होगा, minus one upon six, minus one upon six होगा, माइनस का बी अपॉन ए होता है ना, अल्फा प्लस बीटा, माइनस का बी अपॉन ए और माइनस बी की जगह, बी की जगह क्या है वन, और माइनस लगाए तो माइनस लगा दिया और फिर लिख दिया नीचे ए की जगह सिक्स। अब ये दोनों हमारे पास हैं तो हमारा फर्ज क्या बनता है, हम इसका स्क्वायर करें, दिख रहा है अल्फा पूरे का स्क्वायर कर देते हैं, तो इसका हम स्क्वायर करेंगे, इसका स्क्वायर करेंगे, ये स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ इसका स्क्वायर करेंगे, ये अल्फा प्लस बीटा का square, A square plus B square alpha square plus beta square plus two alpha beta is equal to one by thirty six. Alpha square plus beta square कितना दे रहा है, पच्चीस बटा छत्तीस प्लस टू अल्फा बीटा कितना, के बाय सिक्स। अब सभी जगह छत्तीस है तो क्यों हम कहानी को बिगाड़ें, हम यहाँ भी छत्तीस बना लेते हैं, नीचे छः से गुणा ऊपर छः से गुणा, ज़्यादा उटपटांग काम नहीं करने। यहाँ भी छत्तीस, इस छत्तीस को या इस छत्तीस को कॉमन लेके काट दो, पूरा छत्तीस कट जाएगा। ये माइनस का पच्चीस इस तरफ जाएगा तो ये बचेगा बारह के बराबर माइनस का चौबीस, बारह से काटोगे तो के कितना आ जाएगा, माइनस का टू आ जाएगा, के इज इक्वल टू माइनस का two, k is equal to minus का टू, ये अपना आंसर बनेगा। कैलकुलेशन है, हो जाएगी, रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। चलते हैं आगे, एक और सिंपल सा क्वेश्चन आ गया, फिर से उसी सेम फॉर्मूले पर क्वेश्चन आ गया। ऐसा लगा एग्जामिनर बैठा बस लगा हुआ वो क्वेश्चन बनाने, ये दे रहा है और ये पूछ रहा है वन अपॉन एक्स, इसका स्क्वायर कर दो और इधर टू का स्क्वायर कर दो, A square plus B square minus two A B, तो x square plus one upon x square A square plus B square minus two, A की जगह एक्स, बी की जगह वन अपॉन एक्स, यहाँ हो जाएगा फोर।
ये तो अपन को चाहिए, तो इसको लिख दिया हमने रिक्वायर्ड, और ये माइनस टू यहाँ जाके जुड़ जाएगा, चार और दो क्या हो जाएगा छः, ये हमारा आंसर बनेगा छः, option number three. Simple question है, ठीक है, और इसको और ज़्यादा एक्सप्लेन करना नहीं है, वापस देख लेना इसको। सिक्सटीन, जहाँ समझाना होगा हम रुकते जाएंगे, आराम से चलेंगे। यदि एक बिंदु P से एक O केंद्र वाले एक वृत्त की दो स्पर्श रेखाएं PA और PB एक दूसरे से 70 डिग्री के कोण पर मिलती हैं। O केंद्र वाला एक वृत्त है और यहां से स्पर्श रेखा हमने ये ले ली, ये ले ली, ये O है, ये A है और ये B है और ये P है। ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री अभी समझाया है, अभी समझाया है। तो फिर वो क्या बोल रहा है हमसे, P से O, O से A, ये लाइन खींचने को बोल रहा है। ये लाइन खींचेगा और ये लाइन होती है एंगल बाइसेक्टर कोणार्धक। कोणार्धक होगी तो एंगल क्या दे रहा है वहां पर, एक दूसरे से 80 डिग्री, यहां एंगल 80 ले रहा है तो ऊपर 40 और नीचे 40, ये 90, 90 और 40 130 और बचा कितना 50 डिग्री। या ये 80 तो अभी पड़ा चक्रीय चतुर्भुज होता है ये, ये 80 तो ये कितना होगा 100, 100 का आधा कितना होगा 50, 50 हमारा आंसर बनेगा 50 डिग्री। उम्मीद है आपको ज्योमेट्री इजी लग रही होगी, टफ नहीं है। बस ये जो कॉन्सेप्ट्स हैं ये आपके दिमाग में बहुत अच्छी तरह से होने चाहिए। अगला प्रश्न बड़ा फेमस सा प्रश्न, आ, हमारे पेरेंट्स के ज़माने से ये क्वेश्चन आर डी सर इसमें है, आर एस अग्रवाल में पढ़ा हुआ है, बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, करवाओ नहीं करवाओ इंडिया की सभी बुक में ये क्वेश्चन मिल जाता है। तो नेक के तौर पर उनने भी दे दिया। सोमवार, मंगलवार, बुधवार का एवरेज है, एवरेज का मतलब है हर रोज़ का टेम्परेचर कितना है, 40 है, तो हर रोज़ का 40 है तो तीनों दिनों का मिला के कितना हो जाएगा, मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे, मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे तीनों का मिला के कितना हो जाएगा 120। फिर मंगलवार, बुधवार और गुरुवार का एवरेज कितना है 41, तो मंगल मतलब ट्यूसडे, वेडनेसडे और थर्सडे, इसका मिला के 41 का 3 गुना 123। साथ में क्या दे रहा है, गुरुवार का कितना है 42 है, ये बयालीस दे रहा है, बयालीस यहाँ ले जाके घटाओगे तो ट्यूसडे प्लस वेडनेसडे ये आ जाएगा इक्यासी, और फिर वापस यहाँ से आओगे ट्यूसडे और वेडनेसडे इक्यासी इसमें डालोगे, मंडे प्लस इक्यासी बराबर एक सौ बीस, तो ये इक्यासी यहाँ ले जाके घटाओगे मंडे आ जाएगा। बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, मतलब सबसे सरल और फेमस क्वेश्चन यही है। जो लोग तैयारी करते हैं एवरेज में ये क्वेश्चन ज़रूर लगाते हैं, ज़रूर ज़रूर ही लगाते हैं। तो ये आंसर बनेगा थर्टी नाइन और आंसर ही याद रहता है, ये तो ज़्यादा एक्सप्लेन करेंगे मज़ा नहीं आएगा। पता नहीं इसको चक्रीय चतुर्भुज क्या भाया, क्या मज़ा आया। अब चक्रीय चतुर्भुज पर सीधे आ गया, वो अभी तक सीधे नहीं जा रहा था। और चक्रीय चतुर्भुज का मतलब होता है आमने सामने के कोणों का योग एक सौ अस्सी, ये चक्रीय चतुर्भुज होता है, बस यही कंडीशन होती है इसकी। अब वो बोल रहा है एक चक्रीय चतुर्भुज ए बी सी डी में है, ए प्लस डी एवं बी प्लस सी ज्ञात करें जिसमें angle A, angle B, angle C, angle D हमें दे रहा है। और अपन को पता है अपोजिट एंगल अगर कहीं से भी कोई भी चतुर्भुज बनाओगे, ये हमने बनाया तो अपोजिट क्या होगा, जोड़ा क्या होगा, बी डी का होता है और ए सी का होता है। हम कर लेते हैं, दोनों बराबर हैं, एक सौ अस्सी एक सौ अस्सी हैं, तो ए और सी, बी और डी, ए प्लस सी मिला के मतलब three x minus one plus two y plus six बराबर कितना होगा, एक सौ अस्सी होगा। इसको क्या करें, माइनस फाइव हो जाएगा, आ, एक घट जाएगा, पाँच यहाँ बचेगा, पाँच यहाँ चला जाएगा, एक सौ पचहत्तर, और ये क्या three x plus two y. फिर उसके बाद, फिर उसके बाद बी और डी, वाई माइनस टू और five x plus seven, five x plus seven plus y minus two is equal to one eighty. ये फिर से क्या बचेगा, सात में से दो जाएगा, पाँच, पाँच यहाँ जाके घटेगा एक सौ पचहत्तर, ये बचा फाइव एक्स प्लस वाई, ये बचा एक सौ पचहत्तर और ये three x plus two y, ये बचा एक सौ पचहत्तर। एक उड़ाना है, दूसरा चाहिए, तो फिर हम क्या करें, हम क्या करते हैं, इसे डबल करके इसमें से घट, इसको घटा देते हैं। डबल करके घटाएंगे तो ये तीन सौ पचास हो जाएगा, एक सौ पचहत्तर बचेगा, तो यहाँ घटाएंगे तो बचेगा दो बार एक सौ पचहत्तर में से एक बार घटा दिया तो एक बार एक सौ पचहत्तर, ये कट ही जाएगा। दस एक्स में से तीन एक्स घटाओगे तो कितना बचेगा, सात। तो एक्स से इसको काटोगे, एक्स से काटोगे कितना ही बार कटेगा ये, सात दूनी चौदह और सात पंजे पैंतीस, तो x का मान कितना आ गया, पच्चीस डिग्री आ गया। X का मान पच्चीस डिग्री कहीं भी डाल दो, मान लो यहाँ डाल दिया हमने, पच्चीस तीय पचहत्तर, पचहत्तर यहाँ जाके घटेगा कितना हो जाएगा सौ, सौ में दो से भाग लगाओगे तो y कितना आ जाएगा पचास डिग्री, y आ गया पचास। अब हमें क्या चाहिए, अब हमें चाहिए a plus D, a और d मिला के कितना हो रहा है, ये a three x minus one और ये five x, a plus D, तीन और पाँच आठ एक्स, एट एक्स, सात में से एक जाएगा छः, एक्स की जगह कितना पच्चीस, पच्चीस अट्ठे दो सौ, दो सौ और छः दो सौ छः। फिर उसके बाद b plus सी, देखो कितना y यहाँ दो बार यहाँ एक बार, तो कितना हो जाएगा थ्री वाई। फिर उसके बाद माइनस टू और प्लस सिक्स, छः में से दो जाएगा चार, पचास थी डेढ़ सौ और चार एक सौ चौवन, दो सौ छः और एक सौ चौवन, दो सौ छः एक सौ चौवन पहले ही ऑप्शन दे रहा है। ये अपना आंसर बन जाएगा अठारहवें प्रश्न का। चलते हैं अब आगे की तरफ। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है हमसे, अगला प्रश्न बोल रहा है एक त्रिभुज का बाह्य कोण 135 डिग्री है तथा इसके अंतः सम्मुख कोण समान है। ठीक है, अब ये बाह्य कोण प्रमेय दे रहा है हमें। जब थ्योरी पढ़ाया आप लोगों को तो बहुत अच्छे से समझाया था, बाह्य कोण का मान दूरस्थ अंतः कोणों के योग के बराबर होता है। ए बी सी अगर ये ट्रायंगल है तो क्या होगा, 135 is equal to angle A plus angle B. Opposite any exterior angle of a triangle is equal to opposite interior angle, sum of opposite interior angle. किसी भी बाह्य कोण का मान दूरस्थ अंतः कोणों के योग के बराबर होता है। तो दूर के कोण कौन से हैं, ए और बी हैं, इनके योग के बराबर 135। ये दोनों बराबर हैं, एक्स और एक्स हैं, तो एक्स बराबर ये एक्स और ये एक्स, टू एक्स बराबर 135, तो एक्स बराबर 135 का आधा, 135 का आधा होता है 67 वन बाय टू, ये एक सौ सैंतीस का आधा 67 वन बाय टू, क्योंकि ये दोनों बराबर दे रहा है, बराबर दे रहा है तो x और x लिख के हम इसे सॉल्व कर देंगे। इजी प्रश्न है ये भी। अथा ज्योमेट्री इसमें पूछ लिए, लगातार ज्योमेट्री ज्योमेट्री पर चला आ रहा है, फिर से आ गया ज्योमेट्री का ही क्वेश्चन आ गया फिर से। चलते हैं देखते हैं क्या बोल रहा है। Find the value of x in the given figure. दी गई आकृति में x का मान बताना है। ये x है, फिर से बाह्य कोण का सवाल, पता नहीं वो क्या करना चाहता है। बाह्य कोण का क्वेश्चन फिर से पूछ लिया, वो x का मान पूछना चाहता है। तो देखो बाह्य कोण अगर देखा जाएगा तो 60, 50 और 25, वो ये किसका बाह्य कोण बनेगा, किसका बनेगा ये तय करना है। वो दे कहाँ तक रहा है, यहाँ तक वो दे रहा है। देखो ये ध्यान रखना, यहाँ तक दे रहा है। अगर वो अंदर तक दे देता तो वो इस ट्रायंगल पर चला जाता। ये साइड देखो, इस साइड तक वो आ ही नहीं रहा है, दोनों के बीच में गैप है, दोनों के बीच में गैप है, मतलब वो किसका ले रहा है, ए डी सी ट्रायंगल पर वो चल रहा है, इस ट्रायंगल पर चल रहा है, यहाँ तक ले रहा है। तो ये पचा पच्चीस और साठ पिचासी, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, पिचासी डिग्री। अभी देखा है, जस्ट पीछे ही देखा है अपन ने, पिचासी डिग्री, ऑप्शन नंबर टू हमारा आंसर। अगर और नीचे आ जाता तो पचास और साठ एक सौ दस हो जाता, पिचासी से बढ़ के एक सौ दस हो जाता। अगला प्रश्न, वो कौन सा गुणा है, ये तो पता नहीं क्यों बार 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 पूछे ही जाता है, कौन सा गुणा है जो डैश डैश के अनुमति देता है। ये प्रॉपर्टीज हैं, दो बटे तीन यहाँ भी दे रहा है, दो बटे तीन यहाँ भी दे रहा है, और बराबर में दो बटे तीन आ रहा है। तो ये यहाँ भी वितरित है, यहाँ भी वितरित है, बराबर में यहाँ लिखा है। तो ये क्या है, ये परमिशन दे रहा है वितरण करके गुणा करने की। कैसे, ये होगा five by eleven plus two by six by eleven, ये टू बाय थ्री। इसका अंदर गुणा करोगे, यहाँ भी होगा और यहाँ भी होगा। यही प्रॉपर्टी बताती है गुणन का वितरण का नियम, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ ऑफ मल्टीप्लिकेशन, गुणन के वितरण का नियम, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ ऑफ मल्टीप्लिकेशन। फिर से ज्योमेट्री, मेहरबान हो गया वो। ट्रायंगल एबीसी में एंगल सी बराबर 90 डिग्री दे रहा है, एंगल सी बराबर 90 डिग्री दे रहा है, मतलब ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, ये ए और बी। देखो राइट एंगल ट्रायंगल में आपको समझाया, राइट एंगल ट्रायंगल या किसी भी ट्रायंगल में, और आज भी ये सेंटेंस बोला, जो सबसे बड़ा कोण उसके सामने की भुजा सबसे बड़ी, और त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180। अब ये 90 हो गया, इसके सामने की भुजा आ गई। अब जो भी कोण होगा वो 90 तो नहीं हो सकता। आप कुछ भी सोचकर देख लो, दो कोण बचे और दोनों के पास 90 है, टोटल 90 है। तो अगर एक को दे दिया तो एक जीरो होगा, ट्रायंगल नहीं बचेगा, तो 89 और 1 तो एटलीस्ट होगा ना। तो ये सबसे बड़ी भुजा तब भी बनी रहेगी। तो अब शेष दो भुजाएं बची, वो भी कैसी हैं, बराबर हैं। तो ए सी ए बी तो सबसे बड़ी हो गई, तो ये क्या बची, थ्री रूट टू, और ये बची three root two. A B की लंबाई पाइथागोरस की आत्मा यहाँ पर घूमेगी, तो पाइथागोरस की आत्मा के according A B is equal to under root, इसका स्क्वायर, इसका करोगे तीन का वर्ग नौ, नौ दूनी अट्ठारह, यहाँ भी अट्ठारह हो जाएगा। अंडर रूट छत्तीस का मतलब होता है ए बी बराबर क्या आ जाएगा, छः, ए बी बराबर छः, ऑप्शन नंबर फोर। इजी है ये तो, ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें।
फिर से ज्योमेट्री खतरनाक ही हो गया ये। अब ऐसा भी नहीं कि ये किसी कोचिंग का टेस्ट पेपर है, ये आ, जो एमपी में पूछा गया है वही पेपर है। एक चतुर्भुज एबीसीडी में एंगल, अच्छा चक्रीय नहीं लिखा उसने, angle A plus angle C, angle B angle D का डबल है, ये दोनों मिला दें एंगल ए, हम एंगल वेंगल नहीं लिखते, अपन सीधे ही लिखते हैं, A plus C is equal to two of B plus D है। यदि एंगल ए 140 है और डी 60 है, ठीक है, 140 प्लस सी बराबर टू बी, ये कितना है? 60, 60 का दो गुना 120। फिर अपन इसको यहाँ ले जाते हैं, इसको यहाँ ले जाते हैं, टू बी माइनस सी, 120 यहाँ ले जाके घटेगा, 20 बचेगा। एक और जो लगाना होगा चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360, 360 लगाएंगे, A plus B plus C plus D बराबर 360। फिर दे क्या रहा है, ए दे रहा है 140 और डी दे रहा है 60, 140 और 60 200 हो जाएगा, 200 यहाँ ले जाके घटाओगे तो बी प्लस सी क्या बचेगा, बी प्लस सी बचेगा 160 डिग्री, तो बी प्लस सी बचा 160 डिग्री, दोनों को जोड़ दो, ये हो जाएगा 180, ये सी कट जाएगा, ये हो जाएगा थ्री बी, बी बराबर कितना आ गया 60 डिग्री। 180 में 3 से भाग लगाओगे, सी जानना चाहता है, इसी में डाल देते हैं, इसी में डाल देते हैं 60 प्लस सी बराबर 160, तो सी कितना आ जाएगा 100 डिग्री। सिंपल 100 डिग्री हमारा आंसर बनेगा। पहले एक कंडीशन ये दे दी उसने, एक कंडीशन, और दूसरी कंडीशन हमें पता है चारों कोणों का योग 360 होता है और दोनों से अपना क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। और ज्योमेट्री देखो लगातार वो दिए ही जा रहा है। अगला क्वेश्चन, अब थोड़ा सा रिलैक्स है, ज्योमेट्री से हटा है वो आप लोगों के लिए, बाकी ज्योमेट्री इजी होती है। देखा हमने, गीता के पास 600 रुपये हैं, 600 रुपये हैं, वह नोटबुक पर अपने पैसे का एक बटा तीन लेखन सामग्री पर शेष का, और जैसे ही शेष की बात की जा रही है मतलब अभी जो धन था उसके पास वो कितना था, टोटल तीन था, तीन में से एक खर्च कर दिया तो बचा कितना, तीन में से दो, तो 600 में से बचा कितना, दो बट्टा तीन। शेष का एक बटा पाँच मतलब पाँच में से एक खर्च कर दिया तो पाँच में से बचा कितना, चार। प्रसाधन सामग्री पर शेष का, अब ये तो शेष का कितना खर्च करती है, उसके पास कितनी राशि शेष बची, शेष बचने का पूछ रहा है। अगर वो बोलता कि यहाँ उसने कितना खर्च किया, तीन बटे आठ खर्च करती है, प्रसाधन सामग्री का पूछता तो अपन तीन बटा आठ कर देते, लेकिन वो पूछ रहा है बचा कितना, तो आठ में से अगर तीन खर्च कर दिया तो बचा कितना, पाँच, आठ में से। ये छः सौ का कहानी चल रही है, पाँच से पाँच कट जाएगा, चार दूनी आठ, ये कट जाएगा, तीन से काटोगे छः सौ को दो सौ, दो सौ बचा उसके पास। देखो कितना खतरनाक ये क्वेश्चन पूछा था, बस शेष और जो नॉर्मल पूछता है उसमें डिफरेंस पता होना चाहिए था। अब चले हम आगे, चौबीस के बाद पच्चीसवां प्रश्न, ग्यारह से विभाजित नहीं होने वाली संख्या का चयन कीजिए जो ग्यारह से विभाजित ना हो। ग्यारह से विभाजित होने के लिए क्या चाहिए? सम और विषम स्थानों के अंकों के योगों का अंतर। ये क्या बोल दिया हमने? ये बोल दिया हमने एक और तीन चार, चार और तीन सात, सात और एक आठ। अंतर निकालना है दो और जीरो दो, दो और फिर दो चार, ये कितना आ रहा है चार। ग्यारह से विभाजित नहीं होता तो ये ग्यारह से विभाजित नहीं होगा, ग्यारह से विभाजित नहीं होने वाली संख्या, ये अपना आंसर आ गया है। दूसरा करके बता देते हैं, पाँच और एक छः, छः और नौ पंद्रह, पंद्रह और जीरो जीरो, जीरो और छः छः, छः और तीन नौ, नौ और छः पंद्रह, ये आ जाएगा जीरो। ग्यारह से विभाजित हो रहा है, होता है जीरो मात्र ऐसी संख्या है जो सभी से विभाजित हो जाती है जीरो, और एक ऐसी संख्या है जो सभी को विभाजित कर देती है। ये सेंटेंस के तौर पर पूछा जा सकता है, लिख लेना कहीं पर भी दिखेगा ही जरूर। फिर नौ और दो ग्यारह, ग्यारह और पाँच सोलह, फिर जीरो और एक एक, एक और चार पाँच। देखो अंतर कितना, ग्यारह, ग्यारह से विभाजित होता है, छः और तीन नौ और एक दस और पाँच पंद्रह, एक और आठ नौ, नौ और छः पंद्रह, फिर से आ गया जीरो विभाजित होता है, तो आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। चलते हैं अब आगे की तरफ। अगला प्रश्न क्या बोल रहा है हमसे, फिर से ज्योमेट्री आ गया, किस्मत आप लोगों की। एक समांतर चतुर्भुज है, ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है तथा ए बी सी डी की भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाकर ये एक समांतर चतुर्भुज है। हम्म, ठीक है, कि मध्य बिंदुओं को पी क्यू आर एस का निर्माण होता है। ठीक है, कर लेते हैं। A B C sorry C और डी। फिर वो क्या बोल रहा है, निर्माण किसका हो रहा है, पी क्यू आर S का निर्माण हो रहा है। अब पी क्यू आर एस का निर्माण हो रहा है तो ये क्या बनेगा, आ, क्या बनेगा नहीं, ए बी सी डी का क्षेत्रफल पूछ रहा है वो, और पी क्यू आर एस का कितना है, बीस है, इसका टोटल कितना दे रहा है, बीस दे रहा है। अब ये बड़ा अच्छा सा क्वेश्चन आ गया, आप समझना, थोड़ा ध्यान से समझना इस बात को। अगर हम कंस्ट्रक्शन के तौर पर देखें, कंस्ट्रक्शन के तौर पर देखें तो ये क्या होगा, इसका विकर्ण होगा। और जब समांतर चतुर्भुज आपको पढ़ाया तो बताया जो विकर्ण होता है वो इसे दो बराबर भागों में बांटता है। अब अगर हम देखें ए सी और डी, ए सी और डी ये क्या है, एक त्रिभुज है। और त्रिभुज की प्रॉपर्टी में आपको एक मध्य बिंदु प्रमेय पढ़ाई है आप लोगों को। मध्य बिंदु प्रमेय, मध्य बिंदु प्रमेय क्या बोलती है हमसे, मध्य बिंदु प्रमेय बोलती है कि यदि किसी त्रिभुज में, किसी त्रिभुज में, यदि किसी त्रिभुज में, ये त्रिभुज है, एक भुजा के समांतर रेखा मध्य बिंदुओं के साथ में मिलाई जाए तो इनका जो रेशियो होता है ए बी सी और डी ई, इसकी भुजाओं का जो अनुपात होता है वो इस तरह से होता है। देखो इस तरह से अनुपात होता है। ये एक होगा तो इसकी भुजा दो होगी, मतलब जो क्षेत्रफल की बात आएगी ए बी सी किसका हिस्सा है, बड़े वाले का हिस्सा है, और ये छोटे वाले का हिस्सा है। अगर ऐसा है तो समझना ध्यान से, अगर ये एक होगा तो पूरा कितना होगा, चार। पूरा अगर चार होगा, देखो ये पूरा अगर चार है जिसमें से एक हिस्सा कितना आ रहा है, एक, ये हिस्सा आ रहा है एक, ये हिस्सा एक आ रहा है, और बिल्कुल वही कहानी देखो यहां बन रही है, वही कहानी यहां, और क्षेत्रफल दोनों अपोजिट के बराबर होते हैं, वही कहानी यहां बन रही है। तो ये हिस्सा क्या होगा, एक, ये हिस्सा क्या होगा, एक, ये हिस्सा क्या होगा, एक, ये हिस्सा क्या होगा, एक। ये चार हिस्से हैं, सॉरी ये हिस्सा एक, ये हिस्सा इस तरफ वाला एक, और अगर यूं देखा जाएगा टोटल कितना बना, चार। इरेजर, हम्म, इसको यूं ही कर लेते हैं अपन। हाँ, ये बना एक, ये एक बना तो ये पूरा कितना बनेगा, टोटल बना चार, तो ये पूरा बनेगा तीन, ये पूरा नीचे वाला हिस्सा बना तीन, ये पूरा नीचे वाला हिस्सा बनेगा तीन। तो इसकी कहानी क्या होगी, तो इसके हिसाब से भी देखोगे वो यहाँ भी यही कहानी बनेगी एक, और अगर यूं जाकर देखोगे, यूं जाकर देखोगे तो ये पूरा क्या होगा, एक होगा। ये देखो पूरा एक होगा तो ये आधा कितना होगा, हाफ। ये पूरा एक होगा, अगर अपन यहां से विकर्ण डालेंगे तो ये पूरा क्या होगा, एक होगा। ट्रायंगल के हिसाब से, यहाँ यहाँ वाले विकर्ण के हिसाब से ये एक होगा तो ये कितना होगा, आधा, ये कितना होगा, आधा, और ये पूरा कितना होगा, एक। इस विकर्ण के हिसाब से जैसी कहानी ऊपर वैसी कहानी नीचे। ये एक, ये आधा, देखो पूरा कितना था, पूरा था इसके हिसाब से चार। क्षेत्रफल वर्ग होता है तो वर्ग में से ये एक और ये पूरा कितना, चार, चार में से एक गया और यहां एक गया तो बचा कितना, दो। यहां भी कितना बचेगा, दो, क्योंकि एक यहां पर पूरा कितना था, चार था, चार में से एक ये चला गया, आधा और आधा एक ये और चला गया तो बचा कितना, दो। तो ये पूरा कितना है, चार, और चार को कितना बोल रहा है, बीस। बाकी शेष कितना रहा, ए बी सी डी का अगर पूरे का निकालना है, एक यहां छूट गया और एक यहां छूट गया, एक यहां छूट गया, एक यहां छूट गया, मतलब आठ। आठ निकालना है। चार को अगर बीस बोल रहा है तो आठ को कितना बोलना पड़ेगा, चालीस। बस समझने की बात हमारी यहाँ है, जो मध्य बिंदु प्रमेय है, मिड पॉइंट थ्योरम है, वो अच्छे से आना चाहिए। ये एक और दो, एक और चार, एक और चार का मतलब होगा इसका क्षेत्रफल एक होगा तो शेष बचेगा पूरे का कितना होगा, तीन। लेकिन अगर इसके हिसाब से देखें, इस विकर्ण के हिसाब से देखें तो इसका क्षेत्रफल पूरे का एक आएगा, तो आधा इस तरफ आधा इस तरफ, चूंकि ये मध्य बिंदु है तो आधा इस तरफ आधा इस तरफ, तीन में से एक गया तो बचा कितना, दो। बस इतना समझ में आ गया, जैसा इस तरफ है वैसा ही दूसरी तरफ है, तो अपना काम इजीली हो जाएगा। ये ज्योमेट्री का थोड़ा ठीक ठाक क्वेश्चन पूछा जिसमें चीजें बनाकर अप्लाई हमें करनी पड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक न्यूमेरल क्या होता है, संख्यांक क्या होता है। संख्यांक चिन्ह होता है जिसे किसी विशेष संख्या को दर्शाने के लिए उपयोग किया जाता है। जैसे आ, अपना ये यूज किया जाता है फर्स्ट वन रोमन, रोमन में जो लिखते हैं वो सभी क्या होते हैं, रोमन न्यूमेरल्स होते हैं, जो संकेत होते हैं, संकेत होते हैं अनुक्रम के तत्व की स्थिति एक संख्या के प्रतिनिधित्व का प्रतीक। ये बिल्कुल ठीक है। ये क्या है, सिंबल ले रहा है, symbol to represent a number. किसी भी संख्या को प्रदर्शित करने के लिए सिंबल लेता है, उसी को कहा जाता है संख्या का जो प्रदर्शित करने वाला सिंबल है वो संख्यांक।
अगला प्रश्न क्या बोल रहा है, एक पैकेट में 100 कुकीज़ हैं, यदि पैकेटों की संख्या एम है, एक पैकेट में 100 है तो टोटल कुकीज़ कितनी हो जाएंगी, 100 एम कुकीज़ों की कुल संख्या, यही पूछ रहा है। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। अगर पैकेट दो होते, एक में 100 है तो कितना बोल देते तुम, 200 बोल देते। अगर तीन पैकेट होते तो 300 बोल देते। 100 पैकेट है, 100 एम पैकेट है तो 100 एम, 100 एम। ज़्यादा दम थी नहीं इस क्वेश्चन में। आर्यभट्ट द्वारा प्रस्तुत गीतिका एक संग्रह है। अब ये बहुत ही पर्टिकुलर क्वेश्चन हो गया, मैथ से नहीं पूछा है, चूंकि गीतिका जो है वो उनके जो खगोल के काम थे उसको उनने संकलित किया था गीतिका में, इसलिए हमने इसकी स्टडी भी नहीं की थी। लेकिन out of the box question है और कुछ ही question out of the box आपको दिखेंगे ही दिखेंगे, तो उनका कोई भी इलाज नहीं है इसमें। जय माता दी करना होता, हम पढ़ाते भी तब भी और पढ़ाया भी है, हमने इसको इंक्लूड नहीं किया और हमें लगता है कि खगोल को हम इसमें इंक्लूड नहीं करते तो बेहतर होता है, इसलिए हमने इंक्लूड नहीं किया। और हम अभी भी बोलेंगे कि उस तरह से तैयार नहीं करना, अदरवाइज सिलेबस कवर नहीं होगा। तो कुछ तो जो आपने पाप और पुण्य किए हैं उसके लिए छोड़ दो। सूक्ष्म अध्ययन तकनीक भारत में किसके द्वारा लाई गई? तो सूक्ष्म अध्ययन तकनीक थी भारत में लाई गई आ, किसके द्वारा? पासी जी के द्वारा, बी के पासी, बी के पासी की जी के द्वारा लाई गई। और इसमें आपको एक और नाम बहुत अच्छे से ध्यान रखना होगा जो माइक्रो टीचिंग है। माइक्रो टीचिंग के लिए सबसे बड़ा जो नाम लिया जाता है भारत में तो पासी जी का लिया जाता है, वो लिया जाता है D W Allen, D W Allen, जो माइक्रो टीचिंग है उसके लिए। फिर उसके बाद पासी जी से आपको और क्या सीख क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, तो पासी जी का दूसरा क्वेश्चन आपको सीख पूछने को मिल सकता है सृजनशीलता परीक्षण। सृजनशीलता परीक्षण, ये प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, ये किसने दिया? सृजनशीलता, क्रिएटिविटी टेस्ट, क्रिएटिविटी टेस्ट, सृजनशीलता परीक्षण। तो ये पासी जी से जुड़ा हुआ टॉपिक है जो आपसे पूछा जा सकता है। तो यहाँ हमारे कंप्लीट होते हैं थर्टी क्वेश्चंस, मतलब पार्ट नंबर वन। और पार्ट नंबर टू में हम देखेंगे, आपको थोड़ी सी झलक हम दिखा दें, पार्ट नंबर टू में जो क्वेश्चंस आने वाले हैं वो ज़्यादातर पेडागोजी के क्वेश्चंस हैं, तो बहुत मज़ा आने वाला है पार्ट नंबर टू में, क्योंकि पढ़ने को काफ़ी सारा कंटेंट मिलेगा पार्ट नंबर टू में। ये देखो, ये खगोल से फिर क्वेश्चन आ गया, तो पेडागोजी के क्वेश्चंस भी मिलेंगे इसमें और मज़ा आएगा, डिस्कशन अच्छा खासा होगा। तो फिलहाल इस सेशन में हम इतना रखें आ, देखेंगे और नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं हम इसके सेकंड पार्ट के साथ। तो फिलहाल के लिए धन्यवाद, जुड़े रहें, सभी को राम राम, thank you.